हेलो दोस्तों, कैसे हो? स्वागत है और एक नए वीडियो में। तो ये मेरा Last video होने वाला है एनटॉर्क पर, क्योंकि अभी रिवेन आने वाला है दोस्तों। बहुत दिनों से लॉन्ग वीडियो मैंने छोड़ा नहीं, शॉर्ट वीडियो भी अपलोड किया नहीं, लॉन्ग वीडियो भी अपलोड किया नहीं, क्योंकि मेरे पास तो रिवेन ही नहीं था दोस्तों। अभी आएगा, मज़ा आएगा। और एक बात है, ये वाइड एंगल कैसा लग रहा है आप लोगों को ज़रूर बताएं कमेंट में। पहले तो हैंडल नहीं आता था, अभी हैंडल आ रहा है। ये देखिए धान की खेत, पूरा का पूरा गांव का नज़ारा, फीलिंग ही कुछ अलग टाइप का है। कुछ दिन पहले मैं शॉर्ट वीडियो डाला था एक, मैंने फुल टैंक किया था इसका, 5 लीटर पेट्रोल आया था इसमें। तो ये देखिए टोटल कितना चला, 168 किलोमीटर। 30 किलोमीटर माइलेज तो फिर भी 200 किलोमीटर होता है, ये तो बहुत कम देता है, 30-35 ऐसा माइलेज मिल रहा है इसमें। इससे मेरा रिवेन ही अच्छा है, 40 तो आराम से दे देता है, जितना भी ख़राब दे 40 दे ही देता है, और उसको खींचता भी अच्छी तरह से हूँ मैं दोस्तों। इसके बाद मैं रेगुलर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा, आप लोग थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना दोस्तों। मतलब लाइफ में तो चलता ही रहता है ऐसा, बिजी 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 हर वक्त। मॉडिफाई करूँगा रिबन को, तो इसलिए तैयारी चल रहा था। 15 अगस्त में एक वीडियो आएगा, उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगा दोस्तों वो श्योर रिबन का मॉडिफाइड वीडियो होगा, तो देखते रहना चैनल को। और अच्छा लगा तो क्या कर रहे हो दोस्तों, सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब ठोक दो, कोई पैसा नहीं लगेगा, कुछ भी नहीं लगेगा, सिर्फ प्यार आएगा आपकी तरफ से। सब्सक्राइब करो, अच्छा लगता है। कुछ बात बताना है आप लोगों को इस वीडियो में। पहला बात जो है, अगर स्कूटी ले रहे हैं कोई या फिर कोई भी गाड़ी ले रहे हैं, उन लोगों के लिए है बात। कुछ कुछ लोग सर्विसिंग टाइम टू टाइम करते हैं, लेकिन कुछ जो है गाड़ी को छोड़ देता है। हाँ, गाड़ी पड़ा रहता है, उतना भी चलता नहीं, लेकिन एक टाइम भी मैटर करता है। इंजन ऑयल का जो लुब्रिकेशन है वो भी मैटर करता है। गाड़ी रख दो तो अब भी एयर फिल्टर में धूल जम जम के एयर फिल्टर ख़राब हो जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखना है। 3 महीने 4 महीने के बाद सबका गाड़ी सर्विसिंग में एक बार लेके जाना है। मोबिल अगर अच्छा होगा तो वो लोग बता देंगे मोबिल ठीक ठाक ही है, आप कुछ दिन बाद चेंज कर लेना, या फिर 500 किलोमीटर बाद चेंज कर लेना, नहीं तो गाड़ी का हालत ऐसा हो जाएगा दोस्तों। 500 सीसी का बाइक चला था, इससे भी अच्छा माइलेज मिलता है। 25 से 30 किलोमीटर, मैक्सिमम 35 किलोमीटर हाईवे पे मिलता है इसमें। इतना बुरा, और खींचता ही तो नहीं हूँ मैं। पहला दिन मैं इसमें टॉप स्पीड टेस्ट किया था, और उस दिन दूसरे वीडियो में मैं एक्सेलरेशन टेस्ट किया था 0 to 60। उसके अलावा मैं कभी भी मतलब 70 से ऊपर, 70 क्या 60 से ऊपर नहीं गया मैं इसमें। तो इस बातों का ध्यान रखिए, 3 महीने या फिर 4 महीने के बाद आप सर्विसिंग में लेके जाइए। उसके बाद जो है सब छोटे छोटे चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा। पहला बात है एयर एयर फिल्टर थोड़ी देर बाद ही ख़राब होता है, लेकिन मोबिल 3000 या फिर 3500 किलोमीटर चलने के बाद मोबिल को आप चेक कराइए, मोबिल को चेंज करना पड़ता है। उसके बाद brake shoe, brake pad, brake oil, सब कुछ मतलब छोटे छोटे जो चीज़ है सब में थोड़ा सा ध्यान दीजिए, नहीं तो एक बार में बहुत ज़्यादा खर्चा आ जाएगा। इसमें अभी सर्विसिंग करने के लिए मिनिमम अगर ठीक ठाक से करे सर्विसिंग गाड़ी को ठीक रखने के लिए मिनिमम आपका मतलब क्या बताऊँ 3000 से 4000 रुपीज़ इसका कॉस्ट चला जाएगा सर्विसिंग में। गाड़ी को ऊपर से धोने से कुछ नहीं होता है, अंदर में क्या रहता है वही सबसे बड़ा चीज़ है। तो दोस्तों वाइड एंगल ठीक ठाक है या फिर नहीं बताइए आप कैमरा का। तो मैंने इसमें क्या किया था, इसमें मैं 60 फ्रेम पर वीडियो शूट कर रहा था पहले, इससे पहले जितना भी वीडियो आया ये कैमरा खरीदने के बाद, लेकिन अभी मैं 1080p और 30 फ्रेम पर सेकंड में शूट कर रहा हूँ, इसलिए वाइड एंगल मैक्सिमम हो गया इसका। 170 डिग्री का जो वाइड एंगल दिया है वो उतना ही हो गया, तो अच्छा भी लग रहा है। तो और एक बिग अनाउंसमेंट है, रिबन आ रहा है फुल्ली मॉडिफिकेशन के साथ, और मॉडिफिकेशन हम खुद ही करेंगे दोस्तों। सब कुछ थोड़ा थोड़ा करके मंगा लिया है मैंने, ऑनलाइन से, ऑफलाइन से, यहाँ से वहाँ से, और हम कोशिश करेंगे रैपिंग अच्छी तरह से हो। आप सब भी घर पे बैठ के रैपिंग कर सकते हैं, तो वो भी मैं बताऊंगा कैसे कर सकते हैं, क्या क्या ज़रूरी है, कितना रुपया खर्च पड़ा है, सब कुछ बताऊंगा मैं। यही वो वीडियो है, मतलब क्या बता रहा हूँ मैं, यही वीडियो इसलिए ही बनाया मैं क्योंकि इसका जो माइलेज इतना ख़राब मिल रहा है दोस्तों, तो बहुत लोग समझते हैं। और एक बात है, टायर का प्रेशर, मैं ये बताना भूल गया, टायर का प्रेशर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। टायर का प्रेशर ठीक ठाक रखना, मतलब टायर का एयर प्रेशर ठीक ठाक रखना चाहिए आप लोगों को, नहीं तो माइलेज बहुत ज़्यादा खींच लेगा, माइलेज बहुत ज़्यादा खींच लेगा। थोड़ा छोटा छोटा नट बोल्ट, बियरिंग या फिर टायर का जो शाफ्ट होता है, मेन शाफ्ट अंदर में घुसा हुआ होता है, वहाँ पे उसको निकाल के ग्रीस देना, पुराना ग्रीस को क्लीन करके, ये थोड़ा थोड़ा चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करता है गाड़ी को मेंटेनेंस रखने के लिए। तो आप लोग कीजिए, कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी माइलेज प्रॉब्लम या फिर कुछ भी हो, आप कमेंट कर सकते हैं, मैं मेरा हिसाब से आप लोगों को सजेशन दूंगा, और जितना मुझे मालूम है उस सजेशन से काम हो जाएगा आपका। तो वीडियो को अच्छा लगा तो देखते रहिए दोस्तों। ये Last video है, ये Last video मेरे दादा का एन टॉर्क में, तो इसके बाद रिबन आने वाला है 2-3 दिन में, तो शुरू हो जाइए। मतलब क्या बता रहा हूँ एक्साइटमेंट में। और एक बात दोस्तों, 15 अगस्त इंडिपेंडेंस डे के दिन हम एक ज़बरदस्त वीडियो शूट करने वाले हैं। मतलब ये प्लान चल रहा है बहुत दिन से, तो बच्चा लोगों को कुछ मतलब ऐसा ही कुछ समझ लो, तो हम उस दिन ही बताएंगे। <laughs> तो सब्सक्राइब कर दो दोस्तों, कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, कुछ भी चाहिए कमेंट कीजिए, मैं हर एक इंफॉर्मेशन को, मतलब हर एक डाउट को आपके लिए क्लियर करने की कोशिश करूंगा। Thank you दोस्तों, जय हिंद, एंजॉय 15 अगस्त सेफली।